Hi friends, welcome back to my channel. मैं हूं bhoopendrasingh thakur। आज आप लोगों को एक अच्छे प्लांट के बारे में बताने जा रहा हूं जो कि आपके लिए बहुत ही अच्छा है। और बता दूं कि मेरे पास एक दोस्त का फ़ोन आया था, जिन्होंने पूछा कि तुम्हारे पास एक प्लांट रखा हुआ है, वो ओरिजिनल है कि डुप्लीकेट है। तो यदि ओरिजिनल है तो उसके बारे में डिटेल बताइए, वो क्यों रखा है, उसके रखने से क्या फ़ायदा है। तो आप लोगों को टाइम ना बर्बाद करते हुए video को स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि आप देख रहे हैं पीछे एक छोटा सा प्लांट रखा हुआ है, तो उसको दिखाते हैं वो किस चीज़ का प्लांट है और उसका क्या उपयोग है। तो जैसे कि आप देख रहे हैं कि एक छोटा सा अच्छा सा आ, प्यारा सा प्लांट है। इसका नाम है money plant और इसको आप घर पे लगा सकते हैं ईज़िली और इसकी ज़्यादा केयर भी नहीं करनी पड़ती है। थोड़ा सा इसमें खाद डाल दीजिए, पानी डाल दीजिए। अब आप सोचोगे इसका उपयोग क्या है, इसको लगाने से क्या फ़ायदा होता है। इसको कम केयर में इसको लगा सकते हैं और ज़्यादा महंगा भी नहीं है, आपको हंड्रेड के आसपास आ जाएगा। और जब भी आप जाते हो नर्सरी इसको लेने के लिए तो आप जो ये गमला है तो इसको बाहर से ख़रीद लीजिए, क्योंकि वहाँ पे थोड़ा कॉस्टली पड़ता है और इसमें बहुत सारी वैरायटी आती हैं जो कि आप देख सकते हैं वहाँ पर जाकर। और जब भी और वैरायटी लाऊंगा तो आप लोगों से शेयर ज़रूर करूँगा। तो आप लोगों को बता दूं कि ये जैसे घर में लगाते हैं बहुत लोग और ये ऑक्सीजन देता है और इसका बहुत ही अच्छा उपयोग है। कुछ लोगों का मानना रहता है कि इसके लगाने से घर में मनी आती, बट मैं इस उद्देश्य से नहीं लाया हूँ कि मनी आए, बट आ, मेरा मानना यह है कि ऑक्सीजन देता है। घर में यदि एक दो प्लांट ऐसे रखे हैं जो कि ऑक्सीजन देते रहते हैं, जो कि ऑक्सीजन देते रहें फ्री में, कोई पैसे तो लग नहीं रहा है। बस एक बार सौ रुपये के आसपास आ जाता है, उससे कम ज़्यादा अलग अलग नर्सरी रहती है, अलग अलग रेट रहते हैं, तो सौ रुपये के अंदर आ जाएगा और आप इसको ईज़िली लगा सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा है। और बहुत सारे प्लांट भी आप लोगों को जब भी आऊँ जाऊँगा नर्सरी तो आप लोगों को बताऊँगा कि कौन-कौन सा प्लांट है। कुछ दिन बाद मैं लाने वाला हूँ, तो मैं आप लोगों को ज़रूर लगाना चाहिए। आप लोग आसपास घर के बाहर भी कुछ प्लांट लगाइए, क्योंकि देख रहा हूँ डे बाय डे ऑक्सीजन का लेवल भी थोड़ा सा कम होता जा रहा है प्रदूषण के कारण, जिसकी वजह से हम लोगों को सुबह ऑक्सीजन लेने के लिए, एक्सरसाइज करने के लिए बाहर नेचुरल प्लेस में जाना पड़ता है। तो आप लोगों को बता दूं कि प्लीज़ आप लोग अपने आसपास गार्डन या कहीं पे भी, हम ये नहीं बोलते कि यही प्लांट, उसके अलावा बहुत सारे प्लांट रहते हैं जो कि आपको ऑक्सीजन देते हैं। जैसे एजाडिरेक्टा इंडिका, उस जिसको नीम बोलते हैं, इसका बॉटनिकल नेम एजाडिरेक्टा इंडिका है। तो ये भी नीम भी बहुत अच्छा है जो घर के बाहर आप लगा सकते हैं। और क्या है कि डे बाय डे कंटिन्यू जो फॉरेस्ट हैं वन कटते जा रहे हैं और बहुत सारी समस्याएं भी पैदा हो रही हैं। तो ऐसे यदि कंटिन्यू वन कटते गए तो एक दिन बहुत बड़ी ऑक्सीजन की भी समस्या आ जाएगी। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप आसपास जहाँ पे जगह खाली होती है तो वहाँ पर प्लांट ज़रूर लगाइएगा, क्योंकि आप नेचर से जितना प्यार करोगे नेचर आपसे भी उतना ही प्यार करेगी, ये सच बात है। क्योंकि देखिए यदि आप कंटिन्यू पेड़ काटते गए और आपने पेड़ नहीं लगाए ना, तो एक दिन बहुत बड़ी समस्या हो गई। जैसे कि अभी आप कुछ समस्याएं देख चुके हैं ना, तो बहुत सारी समस्याएं, जैसे अभी गर्मी भी बहुत पड़ती है, बरसात भी टाइम पर नहीं होती है, तो इसका बहुत सारे कारण यही हैं, वनों का कंटिन्यू कटना। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है बार बार यही इस video के माध्यम से मैं यही कहना चाहता हूँ कि आप नेचर लवर बनिए, क्योंकि बहुत ही अच्छा रहेगा। अभी आप लोगों ने लॉकडाउन के दौरान देखा था कि कुछ टाइम जो मनुष्य की एक्टिविटी थी उसको आ, मतलब कम थी, बाहर लोग घर से बाहर नहीं निकले थे, तो देखा था, सुनने मिला था, न्यूज़पेपर में आया था कि यहाँ का जल इतना साफ़ हो गया है, प्रदूषण का लेवल कम हो गया है। तो ये सब मनुष्य की एक्टिविटी के कारण प्रदूषण होता है, जैसे फैक्ट्रियाँ वगैरह हैं, ये सारी चीज़ें, तो उनसे जो गंदा पानी निकलता है वो जाके सीधा नदियों में मिलता है, और वहाँ पर जो नदियों में जलीय जीव रहते हैं उनको भी नुकसान होता है, और यहाँ तक कि उनकी डेथ भी हो जाती है। तो आप लोगों से बस यही रिक्वेस्ट है कि जितने से जितना ज़्यादा हो सके तो आप लोग प्लांट लगाइएगा। आप लोग प्लांट लगाओगे, आसपास लगाओगे तो आप लोगों के लिए उससे फ़ायदा होने वाला है। आप लोगों को बता दूं कि जैसे कभी आप हॉस्पिटल जाते हैं, हॉस्पिटल जाते हैं और जो ऑक्सीजन का बिल बनता है ना, उससे आप सोच सकते हैं कि ऑक्सीजन तो ये हमें फ्री में देते हैं, वो ऑक्सीजन जो हॉस्पिटल में लगती है उसको हम पैसे से लेते हैं। तो आप सोचिए दिन भर में आप कितनी ऑक्सीजन लेते हैं जो कि हमें नेचर फ्री में देती है। और मैंने पढ़ा है कि जो ट्वेंटी परसेंट ऑक्सीजन आती है वर्ल्ड वर्ल्ड में, वो अमेज़न वन से आती है। तो आप लोग हमेशा नेचर लवर भी बनिए, बाकी लवर तो हैं ही आप, लेकिन नेचर लवर भी बनिए, इससे बहुत आपको फ़ायदा होंगे। ए, ऐसे फ़ायदे होंगे कि जो आपको दिखेंगे नहीं, कुछ दिन बाद समझ में आएंगे कि हाँ, ऐसा नेचर लवर बनने से कुछ फ़ायदा होता है। तो आप लोग आसपास और ये मैसेज अपने दोस्तों में, अपने ग्रुप में शेयर कीजिए, क्योंकि इस मैसेज से यदि, क्योंकि यदि इस मैसेज से कहीं पर इस video इस, इस मैसेज से यदि कहीं पर कुछ प्लांट भी लग गए ना तो मुझे बहुत खुशी होगी। तो आप लोग हमेशा नेचर लवर बनिए प्लीज़। और आप लोग जैसे कभी फॉरेस्ट में गए होंगे तो आप लोगों ने देखा होगा कि मतलब हम वहाँ से निकल रहे होते कि कितना अच्छा लगता है, कितना सुकून मिलता है। जब अपन जैसे फॉरेस्ट में कहीं से जा रहे हैं और गाड़ी में बैठे हुए हैं, जब कार के विंडो से देखते हैं तो कितना प्यारा लगता है। जो प्राकृतिक सौंदर्य रहती है, नेचुरल ब्यूटी रहती है, वो कितनी प्यारी रहती है। तो आप लोग समझ सकते हो कि उसका कितना इफ़ेक्ट है। जब कभी भी जाओ फॉरेस्ट में रुको तो कभी आप फील करते हो कितना सुकून, कितना आराम है। बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।